सुपॉल के सदर प्रखंड में पीपरा खुर्द के पास कोसी नदी में सेलफी के चकर में चार बच्चे कोसी नदी में डूब गए जिसमें से एक लड़की और दो लड़कों को ग्रामिनों के सहयोग से सुरक्षित निकाल लिया गया जबकि एक लड़का अभी कोसी नदी में लापता है जिसकी तलाश कुई जा रही है ग्रामिनों के नुसार चार बच्चे कोसी नदी में सेलफी लेने के चकर में गहरे पानी में उतर गए और डूब गए वहीं मौके पर पहुँचे जिला परिशत सदस्य परवेज नियर ने कहा कि प्रसाशन को भी इसकी सूचना दे दी गई है कोसी नदी में डूबे लड़के की दलाश की जा रही है कोसी नदी में सेलफी लेने के चकर में चार बच्चे जिसका पौँ फिसल गया और वो नदी में समा गये जिसमें तीन को बचा लिया गया है एक अभी भी लापता है जिसका कोज अभी जाड़ी है और वो अभी तक नहीं मिल ला है लापता लड़के का नाम आशू बताय जा रहा है जो पिप्रा खुर्द का निवासी है प्रसाशनिक अधिकारियों ने SDRF को भी सुषना दी है फिलहाल लापता यूवक की तलाश तेश कर दी गई है हाच से के सुषना पर कोसी नदी में लोगों की भारी भीर उमर पड़ी पंजाब कैसरी टीवी के लिए सुपॉल से सुभाश की रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद